हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं अनुज कुमार सिंह शिक्षा धाम से। आज हम डिस्कस करेंगे आपके bcom प्रोग्राम या ऑनर्स जो भी हो, सेमेस्टर वन के अंदर एक कोर सब्जेक्ट है, कोर सब्जेक्ट का नाम है फाइनेंशियल अकाउंट। उस सब्जेक्ट को डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं कि क्या-क्या चैप्टर वाइज हम पढ़ने वाले हैं और कौन से चैप्टर कितने नंबर के होंगे। ये जो है कोर सब्जेक्ट है तो सभी के ऊपर एप्लीकेबल है, चाहे एनसी वेब हो, चाहे रेगुलर हो, चाहे एसओएल हो, सभी के ऊपर एप्लीकेबल है। सेमेस्टर वन में बहुत सारे बच्चे ट्वेल्थ पढ़ के आते हैं सेमेस्टर वन में और उनको पता नहीं होता कि how to हम ग्रेजुएशन में फर्स्ट सेमेस्टर को कैसे टेक केयर करें। फर्स्ट सेमेस्टर आपका बहुत बड़ा है, that is आपका देखा जाए तो टोटलिटी में हम बात करें तो सेवन सब्जेक्ट है सेमेस्टर वन में और सभी सब्जेक्ट में पास होना है, इंटरनल भी अब तो होंगे। तो आइए देखते हैं सर, अगर हम बात करते हैं सर सब्जेक्ट्स का, तो पहला सब्जेक्ट है फाइनेंशियल अकाउंट। फाइनेंशियल अकाउंट जो कि हमारा एक डिसिप्लिनरी कोर सब्जेक्ट है और फाइनेंशियल अकाउंट जो हर बच्चे को पढ़ना है। और du कहता है कि भाई हम जब फाइनेंशियल अकाउंट पढ़ाएंगे ना तो इसको यूनिट वाइज तोड़ के पढ़ाना बच्चों को, एक यूनिट, दो, तीन, चार और पांच, पांच यूनिट में पढ़ाना टोटल बच्चों को ये चैप्टर। और पांच यूनिट में जब पढ़ाना तो पहले यूनिट में से जब पढ़ लोगे आप तो आपके पंद्रह नंबर के क्वेश्चन पूरे हो जाते हैं, दूसरे यूनिट में से बीस के, तीसरे यूनिट में से बीस के, फिर पच्चीस के चौथे यूनिट में से और इसमें से बीस के, मतलब यूनिट वाइज। मैं अभी ये चैप्टर वाइज भी डिस्कस कर लूंगा कि चैप्टर वाइज आपका किस तरीके से होगा। तो आइए देखते हैं हम पहले, सबसे पहले चैप्टर यूनिट नंबर वन की बात कर रहे हैं। तो यूनिट नंबर वन आपका फिफ्टीन मार्क्स का है। इसमें क्या-क्या चैप्टर बनेगा, हर चैप्टर को हाईलाइट करके मैं चैप्टर बनाता जाऊंगा। यहाँ पे चैप्टर वन, सबसे पहले चैप्टर वन हो जाएगा हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट। बेसिक कॉन्सेप्ट, इसके अंदर अकाउंट्स के लिमिटेशन, अकाउंट्स के एडवांटेजेस, अकाउंट्स के डिसएडवांटेजेस, यानी मैं बोलूं तो इलेवेंथ का first chapter that is basic concept chapter one. क्या कहता है कॉन्सेप्ट एंड फ्रेमवर्क में क्या पढ़ाएंगे, accounting information system, user of financial accounting पहले पढ़ रखा है आपने, and overview of artificial intelligence data, ये कभी पूछा नहीं जाता, दे दिया। इसके बाद character sketch, function, advantage, disadvantage, accrual basis accounting और कैश बेसिस अकाउंटिंग, ये सारी चीजें पूछा जाएगा। यहां पे एक्स्ट्रा आइटम प्रायर पीरियड दे रखा है, ये थोड़ा सा अलग होगा जो कि एएस, हाँ यहाँ पे एएस का भी होगा। तो मैं पहला बोल दूं बेसिक कॉन्सेप्ट, पहला यूनिट खत्म, पहला। दूसरे में आपको पढ़ाया जाएगा, दूसरे में that is आपका है प्रिंसिपल एंड अजम्पशन।
प्रिंसिपल एंड एजम्पशन, जैसे कि प्रिंसिपल और अजम्पशन था आपका गोइंग कंसर्न, फुल डिस्क्लोजर, या फिर आपने पढ़ा था प्रूडेंस प्रिंसिपल, तो वो सारे प्रिंसिपल और अजम्पशन है। थ्योरी है पूरा का पूरा, that is gap, AS क्या है हमारा, ये सारी चीजें। फिर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वगैरह सिखाया जाएगा आपको। ए पार्ट में ये थ्योरी थ्योरी पार्ट हो जाएगा। यानी अगर मैं मोटा मोटी बात करूं आपको थोड़ा अंडरस्टैंड करने के लिए, अगर आपने ग्यारहवीं क्लास पढ़ा है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे नॉन कॉमर्स वाले भी होते हैं, अगर ग्यारहवीं क्लास में आपने कॉमर्स पढ़ा हुआ है तो you should be, आप एक से लेके आप चार चैप्टर तक का मान लो वो पूरा कवर होता है ए सेक्शन में। अभी यूनिट वन ही चल रहा है। बी सेक्शन में हम पढ़ाएंगे अकाउंटिंग प्रोसेस, यानी तीसरा चैप्टर हो जाता है हमारा अकाउंटिंग प्रोसेस। अकाउंटिंग प्रोसेस में क्या क्या आ जाता है? Journal, ledger, trial balance, cash book and etcetera, छोटे मोटे चीजें और भी आ गई। तो यानी अगेन ये ग्यारहवीं का है, इलेवेंथ क्लास का। तो ये हमारे तीन चैप्टर हो चुके हैं। अगर मैं चैप्टर में डिवाइड करूं तो चैप्टर में अगर मैं डिवाइड करूं तो तीन हो चुके हैं। यूनिट नंबर वन में इतना ही है। यूनिट नंबर वन हमारा यहीं खत्म हो जाता है, खत्म, यानी तीन चैप्टर में बांट दिया। सर पंद्रह नंबर का बोला गया तो एग्जाम में पूछा जाएगा, लेकिन हाँ जर्नल एंट्री एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, लेजर एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा क्योंकि आप पहले कर चुके हो, ट्रायल बैलेंस एग्जाम में नहीं आएगा, और ना ही आपसे बोला जाएगा आप कैश बुक बनाओ। तो क्योंकि नॉन कॉमर्स स्टूडेंट इसमें आते हैं तो उनके लिए ये चैप्टर डाले जाते हैं ताकि वो बेसिक कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग करके आए। तो सर हमारे एग्जाम में कहाँ से क्वेश्चंस आएंगे? क्वेश्चंस आपके इन दोनों में से आएंगे, थ्योरी के। और थ्योरी में अजम्पशन और प्रिंसिपल हंड्रेड परसेंट आना है, और इसमें कुछ हमारा ए एस फाइव भी इंक्लूड होता है, या आगे अलग से दे रखा हो ए एस फाइव और A S four accounting standard पे मेजर यहाँ पे ध्यान दिया गया है आपके bcom में कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में से क्वेश्चन पूछा जाए। तो ये हमारे तीन चैप्टर हो गए अगर हम चैप्टर में बांटते हैं, और तीनों चैप्टर हमारे ऐसे हैं यूनिट नंबर वन, क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या गलती करते हैं यूनिट नंबर वन में लगे रहते हैं और पंद्रह नंबर का आना है, वो जर्नल सीख रहे हैं, लेजर कर रहे हैं, ट्रायल कर रहे हैं, और पेपर में आएगा ही नहीं, आपके एग्जाम में नहीं आने वाला ये चीजें। आपको क्या करना है ये भी पता होना बहुत जरूरी है। वीडियो लंबी होगी लेकिन आपको हर एक स्टेप पता चलेगा कि अकाउंट्स एफए में क्या करना है, और जो मैंने बता दिया वही एग्जाम में आएगा, ये मान के चलिए। ये मैं कैसे बोल रहा हूँ, पिछले दस, दस तो कम ही बता रहा हूँ, बारह से पंद्रह साल का एक्सपीरियंस, और प्लस दूसरी बात, जितने भी du के पेपर क्वेश्चन पेपर होते हैं हर बार मैं उसको सॉल्व करता हूं, और टेन ईयर भी आता है शिवदास के नाम से, आप देख पाएंगे। ये कुछ बुक्स भी हैं जो कि आप du में जाएंगे तो अल्टीमेटली आपको खरीदना पड़ेगा शिवदास का टेन ईयर। तो इसके अंदर भी क्योंकि मेरा बहुत पुराना एक रिलेशन है du से, तो उस बिहाफ पे मैं बोल के चल रहा हूं।
क्योंकि आप बहुत सारे वीडियोस देखेंगे प्रॉपर नहीं बताते, मतलब कि बस हाँ ये सब्जेक्ट से ही कर लोगे कर लोगे ये। अब यूनिट नंबर टू पे आ जाइए। यूनिट नंबर टू, यहाँ पे जीएसटी वगैरह सारी चीजें आगे हमने पहले डिस्कस कर लिया वो। सर यूनिट नंबर टू हम तीन चैप्टर कर चुके हैं। यहाँ पे बोला गया भैया हम पूछेंगे property plant and equipment and valuation of inventory, और ये बीस नंबर का पूछा जाएगा unit number two. Unit number two में बोला गया कि भैया सबसे पहले यूनिट नंबर टू की बात कर रहे हैं, तीन चैप्टर हो गया, चैप्टर नंबर चार होता है, बोला गया ए एस नाइन पूछेंगे हम। ये रहा हमारा revenue recognition A S nine, ये एक चैप्टर है अपने आप में। चैप्टर नंबर फाइव जब हम पढ़ना चाहिए तो ऐसे ही प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, यानी PPE, property plant and equipment, मैं अंडरलाइन कर देता हूं full form, property plant and equipment. हालांकि आपने इसको डेप्रीशिएशन के नाम से पढ़ा होगा ग्यारहवीं क्लास में, उससे थोड़ा एडवांस है, ठीक है, जो कि ए एस टेन के अंदर होता है, ए एस टेन के अंदर। इसके बाद A S twenty six, chapter number six, A S हमारा आ गया ट्वेंटी सिक्स, जैसे पढ़ना चाहिए आपको लिखा हुआ है। और इसके बाद बोला गया कि inventory valuation with the reference A S two, यानी सर आप चैप्टर नंबर सेवन आ गया हमारा, that is a आपका इन्वेंट्री। अब इसमें से जिसमें से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं, एक इसमें से आएगा और एक इसमें से आएगा। हाँ, ए एस नाइन में से भी आता है, क्योंकि आपके ना कॉलेज में हर क्वेश्चन पेपर में पांच ही क्वेश्चन होंगे और हर क्वेश्चन में एक ऑप्शन मिल जाता है आपको। तो इसी तरीके से हमारे ये चार चैप्टर हैं, तो हो सकता है मे बी आपके आ, मतलब कि ऑप्शन में ये और ये मिल जाए और ये मिल जाए। तो जिसमें मैंने टिक किया ये तो एग्जाम में पूछे जाएंगे। दस नंबर का ये क्वेश्चन, दस नंबर, एक क्वेश्चन आपके पेपर में अठारह नंबर का आएगा, वैसे बीस का होना चाहिए, होगा अठारह नंबर का, पांच ही क्वेश्चन आएंगे, नब्बे नंबर का पेपर आता है क्योंकि दस का इंटरनल हो जाता है आपका। तो सात चैप्टर हो चुके हैं दो यूनिट में। हाँ, इसके अंदर से कुछ न्यू है तो सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड न्यू है, इन्वेंट्री न्यू है और डेप्रीशिएशन भी न्यू है। बेसिक कॉन्सेप्ट है, लेकिन उसके बाद चेंज मेथड आ जाता है जो कि आपके लिए एकदम न्यू माना जाएगा। इस बात का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है एकदम अच्छे से, ठीक है ना, जो हम पढ़ेंगे तैयारी करेंगे। हाँ, यूनिट नंबर वन हमारे ग्यारहवीं से रिलेटेड है। बहुत सारे स्टूडेंट का, बहुत सारे कई बार सीनियर मिस कम्युनिकेट कर देते हैं स्टूडेंट को कि यार वो ग्यारहवीं बारहवीं वाली है खुद कर लेगा, वो चीजें गलती मत करिएगा, नहीं तो लास्ट में फिर आपके पास कुछ भी चारा नहीं बचेगा। और bcom के अंदर आपको परसेंटेज लाने जरूरी हैं, और bcom में बारहवीं जैसे नहीं कि आपको नंबर मिलते जाएंगे, यहाँ पढ़ना पड़ेगा। चलिए यूनिट नंबर थ्री आपका बीस नंबर का आता है। यहाँ पे हमारे चैप्टर खत्म हो चुके थे सात, यानी चैप्टर नंबर अब आठ आ जाता है, that is आपका फाइनल अकाउंट। फाइनल अकाउंट और चैप्टर नंबर नौ बन जाता है हमारा NPO, non profit organisation, that is given आपको financial statement of sole proprietorship and non profit organisation, जिसको मैंने एनपीओ के नाम से बोला है। अगेन दो चैप्टर 20 नंबर का फाइनल अकाउंट और एनपीओ में एग्जाम के अंदर चॉइस आता है मैक्सिमम टाइम तक, हर बार नहीं होता ये। तो ये दो चैप्टर आपके हो गए जो कि बड़े चैप्टर्स हैं। तो सर इसमें से आपने जो अदर बाहर कहीं पढ़ रहे होंगे किसी स्टेट से, उसने तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन भी पढ़ा होगा, लेकिन जो सीबीएसई वाला बच्चा होगा उसने एनपीओ नहीं पढ़ा होगा और फाइनल अकाउंट ग्यारहवीं में पढ़ा था, उसका एडवांस अब पढ़ोगे तो एनपीओ आपके लिए न्यू चैप्टर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, डिपेंड आपने कहाँ से स्टडी करी है ट्वेल्थ और इलेवेंथ। तो ये हमारे नौ चैप्टर हो गए और ये बीस नंबर के आएंगे आपके दो चैप्टर, तो बहुत इंपॉर्टेंट है दो ही चैप्टर बीस नंबर का। इसके बाद हमारा पच्चीस नंबर का आएगा सर यूनिट नंबर आपका थ्री फोर, तीन यूनिट हो गए, यूनिट फोर कितने चैप्टर हो चुके थे नौ। इसमें दसवां चैप्टर आ जाता है हमारा जिसको नाम देंगे लीज। दसवां चैप्टर है हमारा लीज। सर कहता है कि inland branch departmental and lease, तो पहले मैं लीज करना चाहिए। ग्यारहवां चैप्टर है ब्रांच और बारहवां चैप्टर है डिपार्टमेंटल। तो ये बारह चैप्टर हो चुके हैं और लीज का ए एस नाइनटीन जो है ये लीज का ही है, ए एस नाइनटीन है ये बेसिकली। हर बार हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछा जाता है सर। पच्चीस नंबर का और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर, इसके अंदर सारे वो चैप्टर रखे गए हैं भैया जिससे आपका दूर दूर तक कोई रिश्ता ही नहीं था पहले इलेवन ट्वेल्थ में। लीज भी आपके लिए न्यू है, ब्रांच भी आपके लिए न्यू है, डिपार्टमेंटल भी आपके लिए एकदम न्यू है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो बारह चैप्टर पे पहुंच चुके हैं। इसके बाद कंप्यूटराइज अकाउंटिंग सिस्टम है, इसमें कुछ टैली वगैरह के बारे में और छोटी-छोटी चीजों के जानकारी के बारे में पूछ लिया जाता है। तो मैं इसको थर्टीन चैप्टर डाल देता हूं कंप्यूटर, जो कि हमारा बीस नंबर का आ गया ये। तो हमारे पांचों यूनिट को अगर मिला दिया जाए और उसको अच्छे से पढ़ना है और चैप्टर में बांट ले तो टोटल तेरह चैप्टर हैं और हर एक चैप्टर में बहुत सारे क्वेश्चंस भी हैं और बहुत टाइम भी लगता है। अकाउंट्स के अंदर तो आप प्रैक्टिस करना जरूरी है और उसके साथ साथ कॉन्सेप्ट भी आना जरूरी है, तो टाइम टेकिंग है, टाइम लगेगा। तो मैं आप सभी स्टूडेंट को सजेस्ट करना चाहूंगा कि भाई डोंट वेस्ट योर टाइम, मत सोचो कि कॉलेज स्टार्ट होगा, मत सोचो कि एडमिशन के बाद पढ़ेंगे, आपको अभी से पढ़ना है। मैं बुक्स वगैरह सारी चीजें बता देता हूं कि कौन से बुक्स लगेगा। अगर मैं बुक्स की बात करूं आपके लिए तो बुक्स जो लगने वाला है आपको लेना है, दो ही बुक कॉलेज में चलता है हमारा। एक तो चलता है हमारा जे आर मोंगा, दूसरे आपका चलता है बी के गोयल, भूषण कुमार गोयल, बी के गोयल।
तो दो बुक्स हैं जो ले सकते हो, हालांकि मार्केट में अवेलेबल हो चुका है। आ, यस हाँ, जे आर मोंगा का नहीं पता, लेकिन बी के गोयल मार्केट में आ चुका है, तो आप लेके उसको स्टार्ट कर सकते हो स्टडी। सर पढ़ने का क्या तरीका रहेगा, कौन से चैप्टर हमें पढ़ना है? अब बहुत सारे स्टूडेंट हैं यहाँ पे, तो उसके हिसाब से हम पहले कभी भी इन चैप्टर्स को स्टार्ट नहीं करेंगे पढ़ते टाइम पे। अगर आप पढ़ना है, आप सेल्फ भी स्टार्ट कर रहे हो, हमें सबसे पहले जो स्टार्ट करना चाहिए ये भी हम अभी स्टार्ट नहीं करेंगे, यूनिट टू। हमें सबसे पहले स्टार्ट करना चाहिए that is chapter eight से, that is final account. Final account करने के बाद हमें करना चाहिए डेप्रीशिएशन, यानी जो पहले इलेवन से कनेक्टेड था उसको हम फटाफट से खत्म कर लेंगे। उसके बाद फिर हम bcom के अंदर जो पहली बार चैप्टर हम देख रहे हैं, आज से पहले नहीं देखा था, हम उसके ऊपर काम करेंगे। तो मैं जो अभी आपको बता रहा हूं बहुत एक्सपीरियंस के साथ बता रहा हूं, तो जो सीनियर बच्चे देख रहे हो ना, तो आपको कमेंट करना है कि भैया ऐसे ही कर ले, नहीं करेगा तो फिर वही कहानी होता है कि अब क्या होए जब चिड़िया चुग गई, बात क्या पछताए जब चिड़िया चुग गई खेत। चिड़िया जब चुग गई खेत तो फिर कोई फायदा नहीं, कितनी भी मेहनत कर लो यार, ये रहेगा वो रहेगा। तो मैं बोलूंगा not easy, tough है ये, और आपको पढ़ने में प्रॉब्लम होगी। अब सर हम स्टडी कैसे करें, नहीं करें? सर हम sol के हैं तो du वाले बुक देंगे। सर इस du वाले बुक का कोई रेलेवेंट नहीं है, इसके अंदर काफी सारे चैप्टर गलत है, काफी सारे मिसप्रिंट है। दूसरा सर du वाले क्लास लेंगे, हम कॉलेज में जाके पढ़ेंगे, कोई क्लासेस नहीं होने वाला, वहां से आप जाओगे तब तक क्लास स्टार्ट होगा तो समझ में आएगा कि यार गलती कर दी, पहले ही पढ़ लेता। इसके बाद आपके रेगुलर वाले बच्चे सोचेंगे यार हमारे कॉलेज में प्रोफेसर होंगे और बहुत अच्छा पढ़ाएंगे, तो ये मान के चलो जो प्रोफेसर पढ़ाते हैं वो ये मान के चढ़ाते हैं कि आप दुनिया के सबसे होशियार बच्चे हो और ये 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 स्कूल से भी फास्ट पढ़ाएंगे आपको, आपको समझ ही नहीं आया यार क्या बंदा यार क्या करा दिया इसने। तो और ज़्यादातर कॉलेज में प्रोफेसर वगैरह और अदर एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहते हैं, तो ये मान के चलिए ऐसा नहीं है स्कूल के जैसा कि सर आपको एक एक चीज़ बताएंगे या ट्यूशन के जैसा एक एक चीज़। तो बच्चों का मुझे पता है कि क्या पेन है, उसी को लेके ये वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है I know, लेकिन वो चीज़ें मुझे बताना भी जरूरी है कि जो चीज़ें हैं फैक्ट्स वो मैं बता रहा हूँ। सर फिर कैसे पढ़ें? आपको पढ़ने के देखिए रियलिटी बताऊं तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो कि जहां ट्वेल्थ पढ़ रहे थे एक तो वहां पढ़ सकते हैं वो, अगर वो bcom को पढ़ा रहे थे पहले तो bcom को पढ़िए, उन टीचर्स के नॉलेज को देखिए क्या जेन्युइनली वो bcom एक्सपीरियंस कर रहे हैं काफ़ी टाइम से, तो पढ़िए। अगर उनको लगता है यार चल ठीक है हाँ मैं पढ़ा दूंगा कोई दिक्कत नहीं है, सारे चैप्टर आते हैं करा दूंगा, तो नेवर, बैच बना हो तभी पढ़िएगा, अदरवाइज मत पढ़िएगा, नहीं तो आपका समय और आपका पैसा दोनों बर्बाद होगा।
दूसरा, आप यूट्यूब पे पढ़ोगे, क्योंकि लगता है कि सर यूट्यूब पे हो जाएगा, तो यूट्यूब पे मैं आपको बता दूं कोई भी ऐसा चैनल नहीं है सिवाय, मैं अपना बोलूंगा तो बोलोगे अपना बोल रहे हो, शिक्षा धाम के अलावा जो स्पेशली du को पढ़ाए। मैं सिर्फ और सिर्फ du के बच्चों को देखता हूँ। सभी चैनल पे आपको फाइनेंशियल अकाउंट मिलेंगे, कुछ चैप्टर रॉयल्टी मिल रहा है, कुछ क्या मिल रहा है, कुछ क्या मिल रहा है, परेशान हो जाओगे, तो वो दिक्कत होगा। तो इस चैनल पे यूट्यूब से आप शिक्षा धाम सब्सक्राइब कर सकते हो। इस चैनल पे मैंने इस बार सोचा है मैं रेगुलर बेसिस पे एफए की वीडियो डालना चालू करूंगा, और पहले जैसे मैंने आठवां चैप्टर बोला मैं वही कराऊंगा फाइनेंस अकाउंट को। और तीसरा, जिस बच्चे को लाइव क्लास ज्वाइन करना है, लाइव क्लास के लिए हमारा नॉमिनल सा फीस है, साढ़े चार सौ रुपये फीस होता है, पूरे कोर्स का फीस होता है साढ़े चार सौ रुपये। दैट इज योर कॉल कि आपको ज्वाइन करना ही नहीं करना, मैं फोर्सफुली तो नहीं करूंगा यार ज्वाइन कर लो बड़ा अच्छा है। बस मैं ये बता देता हूँ साढ़े चार सौ रुपये पूरे दिसंबर तक की फीस है, और इसके अंदर आपको लाइव क्लासेस मिलता है, पीडीएफ नोट्स मिल जाते हैं, डाउट्स के लिए डेडिकेटेड नंबर मिल जाते हैं, और आप क्वेश्चंस क्लास के अंदर भी पूछ सकते हो, हमारे एप्लीकेशन पे होता है, दैट इज शिक्षा धाम। कोई जानकारी अगर डिटेल चाहिए तो आप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, अदरवाइज मैंने कहा यूट्यूब पे है। तो फटाफट से आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए कि भाई जागो नहीं तो लेट हो जाएगी, और आप पढ़ना स्टार्ट कर दो। तो ये था पूरा हमारा फाइनेंशियल अकाउंट का जिसके अंदर करा है हमने डिस्कशन। अभी बहुत बच्चों का रिजल्ट आया है और रिजल्ट में बहुत बच्चों के ओपिनियन थे कि सर हाँ हम पास हो गए बहुत अच्छे से। तो जितने बच्चे भी पढ़ रहे थे लगभग लगभग सभी का फर्स्ट डिवीजन से वो पास हुए हैं। तो लेकिन उन्होंने बहुत सारी गलतियां करी थी। ज़्यादातर मेजोरिटी बच्चों से मैं सुनता हूं, मैं बात करता हूं तो बोलते हैं सर हमें तो सेमेस्टर थ्री में जाके पता चला था कि du को पढ़ना कैसे है, या टू में समझ में आया था, फर्स्ट तो हमें पता ही नहीं चला था। तो मैं आपको चिल्ला चिल्ला के बोलूंगा कि भैया पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, आप बोलोगे पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे। बेटर है आपका करियर, आपका फ्यूचर, क्योंकि जो अब आप स्टडी करोगे वो अपने लिए करोगे, ना कि आप किसी और के लिए। बारहवीं तक तो वो तो बेसिक एजुकेशन था, अब आप हायर एजुकेशन की तरफ बढ़ रहे हो तो आप अपने लिए पढ़ोगे और इसी के बिहाफ पे आगे आपको जॉब भी मिलने वाला है। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, और आज से ही आपकी एफए की क्लासेस डलनी चालू हो जाएगी। सभी दोस्तों को अपने बैच में, अपने ग्रुप में सभी को बता दें कि पूरा का पूरा syllabus हो जाएगा, डरने की कोई जरूरत नहीं है। चलिए मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट क्लास में।